हेलो my dear students, क्या आपका भी सपना है IIT Bombay जाने का? तो ये वीडियो आप ही के लिए बना रहा हूं मैं, इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज अपन यहाँ पर बात करेंगे JEE ADVANCED लेवल की प्रॉब्लम के बारे में। ये भी एक mechanics की प्रॉब्लम है, बहुत अच्छी प्रॉब्लम है ये। सबसे पहले क्वेश्चन को अपन रीड करते हैं। One fourth length of a uniform rod of mass m and length L is placed on rough horizontal surface and it is held stationary in horizontal position by means of light thread as shown in the figure. मतलब ये बोल रहा है एक ये रोड है, इसका वन फोर्थ पार्ट ये हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर रखा गया है, जो कि क्या है, रफ सरफेस है, और उसका मास दे रखा रोड का अपन को एम, इसकी लेंथ दे रखी टोटल एल। फिर इसने बोला है the thread is burnt and then the rod starts rotating about the edge. मतलब ये बोल रहा है इस थ्रेड को इसने जला दिया, जैसे इसको जलाया तो रोड क्या कर रही है, ये जो एज है ना, इस एज के अबाउट रोटेट करेगी। Find the angle of the rod with the horizontal when it is about to slide on the edge. मतलब ये बोल रहा है अपन को वो एंगल बताना है जब ये रोड ऐसे रोटेट करेगी ना, जिससे कि रोड क्या करेगी, स्लिप कर जाएगी। The coefficient of friction between the rod and the surface is mu. अपन को friction कोएफिशिएंट क्वेश्चन में गिवन है जो कि म्यू है। अपन ने जैसे ही धागे को यहाँ पर बर्न किया, जैसे ही धागे को जलाया, तो यहाँ पर सबसे पहले रोड इस पॉइंट के अबाउट रोटेट करेगी और एक टाइम ऐसा आएगा जब ये रोड स्लिप कर जाएगी और ये रोड हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बना रही होगी, अपन ने एज्यूम कर लिया। तो अपन को यहाँ पर ये थीटा फाइंड करना है। ये एंगल वो एंगल है जिस पर क्या होगी, रोड स्लिप कर जाएगी। अब यहाँ पर अपन क्या करें, इस पर कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं वो ड्रॉ कर देते हैं। अब देखो इस पर एक तो वेट नीचे की ओर एमजी लगेगा, एक यहाँ पर ये कॉन्टेक्ट पॉइंट नॉर्मल लगेगा इस डायरेक्शन में जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर है, और यहाँ पर रोड स्लिप करेगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, तो यहाँ पर friction अपवर्ड में लगेगा। और अपन क्या करते हैं, यहाँ पर सिंपली ये जो एमजी है ना, इसके कंपोनेंट ले लेते हैं। एक कंपोनेंट क्या आएगा, इस डायरेक्शन में आएगा, एक कंपोनेंट रोड के अलोंग आएगा और एक रोड के परपेंडिकुलर आ रहा है। देखो ये वाला एंगल थीटा है, यहाँ पर देखो हॉरिजॉन्टल से एंगल कितना बना रही है, थीटा, तो यहाँ पर भी थीटा हो गया ये, और ये 90 माइनस थीटा, ये वाला वापस मेरा क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। इसका मतलब एमजी का ये कंपोनेंट क्या आ गया मेरे पास, एमजी कॉस थीटा, और ये वाला एमजी साइन थीटा। अब यहाँ पर सिंपल सी बात है, इसने ऐसा बोल रखा है कि यहाँ पर क्या होगा, रोड स्लिप होगी, तो यहाँ पर friction, मैक्सिमम friction लग रहा होगा। ऐसा क्यों हो रहा होगा, क्योंकि देखो friction क्या करेगा, friction पूरी कोशिश करेगा कि इस रोड को स्लिप न होने दे, लेकिन ये ऐसी कंडीशन है जहां पर रोड जस्ट स्लिप हो रही होगी, तो यहाँ पर friction मैक्सिमम लग गया। और अपन को क्या करना है, देखो यहाँ पर रोड क्या कर रही है, स्लिप होने से पहले रोड इस पॉइंट के अबाउट क्या कर रही है, प्योर rotational motion कर रही है। इसका मतलब friction क्या है, सफिशियंट है। तो friction यदि प्रेजेंट नहीं होता तो ये तो स्लिप हो जाती पहले ही। इसका मतलब इसको रोटेट कौन करवा रहा है, ये friction ही तो है जो इसको रोटेट करवा रहा है। इसका मतलब ये friction ही है फोर्स जो इसको सेंट्रीपिटल फोर्स दे रहा है, क्योंकि ये रोड है, इसका मास डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है, तो इसका जो centre of Mass है ना, उसको अपन पॉइंट मास मानेंगे। centre of Mass यहाँ पर है इसका, तो यहाँ पर ये इसका पॉइंट मास है। अब इसकी अपन कंडीशन लिखेंगे, क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स इसके कौन दे रहा है, friction दे रहा है, क्योंकि इस पॉइंट के अबाउट ये रोटेट कर रही है। तो friction देखो सेंटर की ओर लग रहा है इस डायरेक्शन में, लेकिन इसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में एमजी साइन थीटा लग रहा है, तो इसको मेरे को सब्ट्रैक्ट करना होगा। तो मेरा यहाँ पर सिंपली मैंने देखो सेंट्रीपिटल फोर्स उसकी इक्वेशन लिख दी, सेंट्रीपिटल फोर्स, तो यहाँ पर सिंपली हो गया friction माइनस का mg sine theta equal to M V square upon R, यही तो होता है सेंट्रीपिटल फोर्स। तो यहाँ पर M V square upon R, आर क्या है, आर यहाँ पर रेडियस को रिप्रेजेंट करता है। तो ये पॉइंट मास है, इस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा है, तो ये डिस्टेंस क्या है इसकी, यही तो आर है रेडियस। तो यहाँ पर देखो ये एल बाई फोर है, ये वाले भी एल बाई फोर है, क्योंकि टोटल रोड की लेंथ क्या है, एल है। तो ये centre of mass L by two और ये एल बाई फोर है, तो ये वाला भी एल बाई फोर हो जाएगी। तो सिंपली यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा आर की जगह एल बाई फोर, जो कि रेडियस का कार्य करेगी। जब कोई रोड प्योर rotational motion करती है तो v इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा आर होता है। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँ, v equal to omega R क्या है, एल बाई फोर है। तो v की जगह मैं यहाँ पर क्या करूंगा, ये पुट कर दूंगा। तो फाइनली इसको मैंने कैलकुलेट कर लिया, अपन के पास ये इक्वेशन आ गई थर्ड इक्वेशन। अब अपन के पास एक और वेरिएबल ओमेगा आ गया, क्योंकि देखो friction, friction क्या होता है, म्यू इंटू नॉर्मल। अब यहाँ पर नॉर्मल है, एक ओमेगा और क्रिएट हो गया, इसका मतलब एक और इक्वेशन अपन को प्रोड्यूस करनी होगी। वो इक्वेशन कैसे आएगी, यहाँ पर अपन को ओमेगा फाइंड करने के लिए अपन को क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन अप्लाई करना होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रोड स्लिप होने से पहले प्योर rotational motion कर रही है। जब प्योर rotational motion कर रही है तो इसकी यहाँ पर देखो रोड ऐसे हॉरिजॉन्टल थी, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी में जो भी डिक्रीमेंट आया वो सारा कहाँ गया, इसकी रोटेशनल एनर्जी में। पोटेंशियल एनर्जी में चेंज अपन कैसे लिखते हैं, एम जी डेल्टा एच, यही तो होता पोटेंशियल एनर्जी में चेंज, इक्वल टू यहाँ पर रोटेशनल एनर्जी है ये, ठीक है। तो रोटेशनल इनिशियली यहाँ पर की रेस्ट थी, ओमेगा इसका जीरो था, तो सिंपली यहाँ पर इनिशियली तो यहाँ पर रोटेशनल एनर्जी की जीरो है, तो यहाँ पर अब क्या हो जाएगी, अब इसकी रोटेशनल एनर्जी हो जाएगी हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब यहाँ पर M G delta H, delta H क्या है, यहाँ पर हाइट में कितना डिक्रीमेंट आया, देखो रोड है, यहाँ पर रोड थी तो रोड का centre of Mass पहले यहाँ पर था, अब ये नीचे आ गया, इतना नीचे आया, तो यहाँ पर डेल्टा एच, ये वाले डेल्टा एच है, तो राइट है, मेरे को ये पता है ये वाला एंगल थीटा है, तो सामने वाला ये वाला भी एंगल मेरा थीटा हो जाएगा, तो ये वाला मेरे पास थीटा है और मेरे को पता है ये वाली लेंथ क्या है, एल बाई फोर है। तो देखो मैंने एज it is इसको ट्राइंगल को यहाँ पर बना लिया, देखो ये एल बाई फोर मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया, थीटा एंगल मेरे को पता था, मेरे को फाइंड करना है ये डेल्टा एच हाइट में डिक्रीमेंट कितना आया, centre of Mass नीचे कितना गया, तो यहाँ पर देखो ये वाला अपना हो जाएगा डेल्टा एच। तो यहाँ पर सिंपली कैसे फाइंड करेंगे, साइन थीटा होता परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो यहाँ पर साइन थीटा अप्लाई करेंगे, साइन थीटा हो गया परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, राइट है। तो यहाँ पर इसको कैलकुलेट कर लिया, यहाँ पर डेल्टा एच की वैल्यू आ गई ये, तो यहाँ पर इसमें पुट कर दूं। अब यहाँ पर इसको मैंने पुट कर दिया हाफ, यहाँ पर हाफ तो एज it is रह जाएगा, आई यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है इस रोड का, इस पॉइंट के अबाउट ये रोटेट कर रही है, इस पॉइंट के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, देखो रोड का centre of Mass के about perpendicular moment of inertia मेरे को पता है क्या है, M L square upon twelve, right है। तो यहाँ पर हो जाएगा M L square upon twelve, लेकिन इस रोड का अपन को इस पॉइंट के अबाउट नहीं करना है, इसको अपन को इस पॉइंट के अबाउट करना है। तो यहाँ पर ये शिफ्ट कर दूंगा इसको मैं, कितनी डिस्टेंस शिफ्ट किया मैंने, एल बाई फोर, ये डिस्टेंस कितनी एल बाई फोर है, तो L by four distance shift किया, तो यहाँ पर इसमें ऐड हो जाएगा सिंपली इसका मास क्या है एम, कितना डिस्टेंस शिफ्ट किया एल बाई फोर, तो एल बाई फोर का होल स्क्वायर, तो ये अपना आ जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस पॉइंट के अबाउट, और यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर एज it is रह गया, ओमेगा स्क्वायर हो गया। इसको अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, जैसे ही कैलकुलेट किया ओमेगा की अपन के पास वैल्यू आ गई, यहाँ पर देखो ओमेगा की वैल्यू अपन ने फाइंड कर ली, ओमेगा यहाँ पर पुट कर देता हूं मैं, तो यहाँ पर मैंने इसको कैलकुलेट कर लिया, अपन के पास mu into N equal to ये आ गया। तो यहाँ पर नॉर्मल की वैल्यू अभी भी अपन को चाहिए, इसका मतलब अब अपन क्या करेंगे, यहाँ पर टेंजेंशियल acceleration होता है ना, उसकी इक्वेशन बनेगी। यहाँ पर देखो सेंट्रिपिटल acceleration जो लग रहा था, सेंट्रिपिटल फोर्स की अपन ने इक्वेशन लिख दी। सेंट्रिपिटल फोर्स होता है जो कि यहाँ पर इस रोड को सर्कल पे रोटेट करवा रहा है। और अपन बात करें टेंजेंशियल acceleration की, तो टेंजेंट की डायरेक्शन में कौन से फोर्स लग रही है। पहली बात, रोड ऐसे रोटेट कर रही है इस डायरेक्शन में, इसका मतलब टेंजेंशियल फोर्स क्या होगा, इस डायरेक्शन में लगेगा। तो इस डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहा है, एमजी कॉस थीटा लग रहा है, और नॉर्मल इसके ऑपोजिट है। तो यहाँ पर सिंपली इक्वेशन बन जाएगी अपन के पास एमजी कॉस थीटा, इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे नॉर्मल को क्योंकि नॉर्मल ऑपोजिट लग रहा है, इक्वल टू हो जाएगा mass into tangential acceleration, A T, T मतलब टेंजेंशियल। तो ये अपनी इक्वेशन आ गई फोर्थ इक्वेशन। यहाँ पर ये टेंजेंशियल acceleration है, तो ये तो टेंजेंट की डायरेक्शन में acceleration है। अपन को यहाँ पर रिलेशन पता है acceleration और एंगुलर acceleration में, वो क्या होता है, ए इक्वल टू होता है आर अल्फा, अल्फा यहाँ पर एंगुलर acceleration होता है। तो यहाँ पर सिंपली हो जाएगा मेरा A T equal to R, R radius कितनी, ये एल बाई फोर है, तो यहाँ पर simply L by four alpha. तो यहाँ पर ये चीज मैं इसमें पुट कर दूंगा। ये अपनी आ गई फिफ्थ इक्वेशन। तो यहाँ पर मेरे पास ये इक्वेशन आ गई। अब मेरे पास यदि अल्फा आ जाए तो मेरा नॉर्मल आ जाएगा यहाँ पर, तो मेरे को अल्फा की वैल्यू फाइंड करना। तो सिंपल सी बात है, अल्फा कैसे फाइंड हो सकता है, देखो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क की इक्वेशन लिख के अल्फा फाइंड किया जा सकता है, क्योंकि अपन को पता है टॉर्क और अल्फा में एक रिलेशन होता है। क्या होता है, torque equal to I alpha. तो इस पॉइंट के अबाउट मैं टॉर्क लिख रहा हूं। अब मैं यहाँ पर इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखूं तो सिंपली देखो फोर्सेस, सबसे पहले कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं उसको अपन चेक करें। एक नॉर्मल है, एक friction है और एक यहाँ पर एमजी था। एमजी के अपन ने कंपोनेंट ले लिए। तो देखो नॉर्मल तो इसी पॉइंट से पास हो रहा है ना, परपेंडिकुलर डिस्टेंस की जीरो है, इसका मतलब नॉर्मल का टॉर्क अपना जीरो हो गया। ओपन बात करें friction की, तो friction भी इसी पॉइंट से पास हो रहा है, इसका मतलब friction की परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो, इसका मतलब यहाँ पर टॉर्क हो जाएगा friction का, वो भी जीरो हो जाएगा। ओपन बात करें यहाँ पर एमजी साइन थीटा, ये भी देखो इसी पॉइंट से पास हो रहा है, ऐसे आ रहा है, तो यहाँ पर इसका भी यहाँ परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो है, तो यहाँ पर इसका भी टॉर्क हो जाएगा जीरो। लेकिन यहाँ पर ये एमजी कॉस थीटा इस डायरेक्शन में लग रहा है, इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, एल बाई फोर है। तो सिंपली टॉर्क प्रोड्यूस कौन करेगा, ये एमजी कॉस थीटा। एमजी का एक कंपोनेंट एमजी कॉस थीटा है ना, यही यहाँ पर टॉर्क प्रोड्यूस कर पाएगा इस पॉइंट के अबाउट। यहाँ पर सिंपली मैंने टॉर्क लिख दिया यहाँ पर एमजी कॉस थीटा का। देखो फोर्स परपेंडिकुलर डिस्टेंस, फोर्स कितना है एमजी कॉस थीटा, तो force mg cos theta, perpendicular distance कितनी एल बाई फोर, तो यहाँ पर सिंपली एल बाई फोर, तो ये अपना टॉर्क आ गया। अब टॉर्क इक्वल टू क्या है, आई अल्फा, इक्वल कर देता हूं मैं। तो आई यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है इस पॉइंट के अबाउट, क्यों, क्योंकि अपन इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क फाइंड कर रहे हैं, राइट है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस पॉइंट के अबाउट क्या अपन ने पहले फाइंड किया था, यहाँ पर मैंने इसको इक्वल कर दिया। अब अपन इसको कैलकुलेट करके अल्फा की वैल्यू फाइंड कर ले। तो जैसे मैंने इसको कैलकुलेट किया मेरे पास अल्फा की वैल्यू आ गई। यहाँ पर जो अल्फा की वैल्यू यहाँ पर मैं पुट कर दूंगा तो मेरे पास नॉर्मल आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही कैलकुलेट किया मेरे पास नॉर्मल की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पर जो नॉर्मल है यहाँ पर मैं पुट कर रहा हूँ, जैसे मैंने पुट करके कैलकुलेट किया फाइनली मेरे पास ये आ गया। इसका मतलब ये मेरा फाइनल करेक्ट आंसर है। तो आई थिंक आपको ये प्रॉब्लम जरूर समझ में आई होगी। यदि मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।